हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं Sanmay Prakash और आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल Sarkari Job News. इस Current Affairs वीडियो में कई इंपॉर्टेंट टॉपिक हैं। नेपाल के नए राष्ट्रपति चुने गए हैं और वहां पर चीन जो है वो चाह रहा था अपना एक पपेट वहां बैठाना, लेकिन ऐसा नहीं हो पाया है। तो इस पॉलिटिक्स के बारे में भी जानेंगे, पड़ोसी देश है इसलिए ज़रूरी है जानना। झारखंड का जो बजट है 2023-24 का, उस पर बात होगी, क्यों इंपॉर्टेंट बात है और क्या नाम रखा गया है इस बजट का। Xi jinping तीसरी बार राष्ट्रपति ऑफिशियल रूप से चुन लिए गए हैं, वहाँ की संसद ने ये चुना है उन्हें। और भी कई टॉपिक है जैसे क्रिप्टो करेंसी, उस पर एक नया कानून लागू किया गया है और भी कई सारे अभियान हैं, उन सब पर चर्चा होगी दोस्तों। तो शुरू करते हैं और क्वेश्चन पहला, और हाँ उससे पहले आपको बता दूं कि जनवरी से मार्च तक का टोटल जो Current Affairs का वीडियो है वो अवेलेबल हो चुका है। मैराथन वीडियो चला था, तकरीबन दो घंटे का है टोटल Current Affairs, और इसे आप देख सकते हैं। अगर आपने नहीं देखा है तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैं उसका लिंक दे दूंगा। पहला क्वेश्चन लेते हैं, नेपाल के नए प्रेसिडेंट कौन चुने गए हैं, कौन है नए राष्ट्रपति नेपाल के पड़ोसी देश? आंसर होगा रामचंद्र पौडेल। क्या नाम है? रामचंद्र पौडेल। न्यूज़ देख रहे हैं आप और फोटोग्राफ ये रहा। देखिए, नेपाल में बहुत लंबे समय से चीन की कोशिश रही कि उसकी जो राजनीति है, जो की पोस्ट है, उस पर दखल रहे, उनके लोग वहाँ पर रहें। तो पूर्व प्रधानमंत्री नेपाल के के पी शर्मा ओली, तो उन्होंने अपनी तरफ से एक प्रेसिडेंट का कैंडिडेट उतारा था और वो माना जा रहा था कि वो चाइना चाइ चीन का समर्थन उसको प्राप्त है। लेकिन वहाँ जो अभी प्राइम मिनिस्टर हैं पुष्प कमल दहल प्रचंड, उनकी पार्टी जो कम्युनिस्ट पार्टी और दूसरी नेपाली कांग्रेस, उन दोनों ने गठबंधन किया और इनको राष्ट्रपति के तौर पर कैंडिडेट के रूप में उतारा और वो चुनाव जीत गए हैं रामचंद्र पौडेल। ठीक है, और वो नेपाल के तीसरे राष्ट्रपति बने हैं। किसकी जगह ले रहे हैं वो? विद्या देवी भंडारी, जो पहले राष्ट्रपति थीं, उनकी जगह इन्होंने ली है। क्या नाम है इनका? नए राष्ट्रपति का नाम आपको याद रखना है, रामचंद्र पौडेल। ठीक है, नेपाल, उसकी राजधानी क्या है? काठमांडू। चलिए अब आगे बढ़ते हैं, ये भी पड़ोसी देश से ही रिलेटेड है। Xi jinping कौन सी भी बार चीन के राष्ट्रपति चुने गए हैं? आंसर होगा तीसरी बार। देखिए, चीन में एकमात्र पार्टी है और वो है communist party of China, CPC कहते हैं उसके, और उन्हीं के सदस्य वहाँ का जो नेशनल पीपुल्स कांग्रेस है, यानी चाइनीज जो संसद है, उसमें पहुँचते हैं और उनको संसद को एक तरह से पार्टी का ही रबर स्टाम्प माना जाता है। तो चीनी पीपुल्स कांग्रेस यानी चीनी संसद ने 10 मार्च को Xi jinping को तीसरी बार राष्ट्रपति चुन लिया है। और आपको बताऊं कि कम्युनिस्ट पार्टी ऑफ चाइना जो पार्टी है उसके संस्थापक थे माओ त्से तुंग। तो उनके बाद Xi jinping ऐसे पहले नेता बने हैं जो पाँच साल का दूसरे कार्यकाल के बाद भी वो सत्ता तक बने रहेंगे लंबे समय तक, ठीक है। Xi jinping पहली बार 2013 में चाइना के प्रेसिडेंट बने थे, उसके बाद 2018 में राष्ट्रपति चुने गए थे और उम्मीद की जा रही है कि जीवन भर वो सत्ता में बने रहेंगे, क्योंकि 2018 में जिनपिंग ने और उनकी जो टीम है उसने संविधान में संशोधन करवा दिया था। और पहले ये था कि कोई भी व्यक्ति दो बार से ज़्यादा राष्ट्रपति नहीं रह सकता है चीन में, लेकिन अब ये आजीवन राष्ट्रपति रह सकते हैं। हर पाँच साल पर जो फॉर्मेलिटीज़ होती है चुनाव का वो होता रहेगा और ये लगातार रहेंगे वहाँ पर, ठीक है। तो अभी वहाँ की संसद का सत्र चल रहा है और उसमें जो वर्तमान प्रीमियर हैं ली केकियांग, प्रीमियर कहते हैं प्राइम मिनिस्टर के समतुल्य एक तरह से पद है, हालांकि सर्वोच्च तो राष्ट्रपति ही होता है चाइना में। तो प्रीमियर का भी कार्यकाल खत्म हो रहा है ली केकियांग, तो नए जो प्रीमियर बनेंगे उनके बारे में मैं कल आपको बता दूंगा, फैसला हो जाएगा तो, ठीक है। तो Xi jinping चीन के सबसे ताकतवर व्यक्ति हैं इस वक्त, पिछले कुछ वक्त से, और माओ त्से तुंग के बाद ऐसे व्यक्ति हैं वो, ठीक है। चीन की राजधानी क्या है? बीजिंग। मुद्रा क्या है? रिमिंगबी, युआन कहिए उसको। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन, विश्व किडनी दिवस वर्ष 2023 में कब मनाया गया? ये देखिए हर साल आ, मार्च के दूसरे गुरुवार को मनाया जाता है। तो 2023 में ये दिन 9 मार्च को आया है। थीम क्या है इसकी आप देख रहे हैं, हिंदी में क्या कहेंगे? अप्रत्याशित के लिए तैयारी, कमजोर लोगों का समर्थन, ठीक है। और इस दिवस को मनाने की शुरुआत हुई थी 2006 में इंटरनेशनल सोसाइटी ऑफ नेफ्रोलॉजी और international federation of kidney foundation, इन दोनों ने मिलकर की थी, ठीक है। किडनी जो है वो शरीर के जो बहुत सारे महत्वपूर्ण अंग हैं उनमें से एक है और छोटा सा अंग है जो कि रोजाना खून का चौथाई हिस्सा साफ करता है। और इसके अलावा किडनी का काम शरीर से जो फालतू पानी है, जहरीले और गंदे पदार्थ को बाहर निकालना शरीर से ये है। अगला क्वेश्चन लेते हैं, केंद्र सरकार ने क्रिप्टो करेंसी के खरीदने, बेचने, रखने और इससे जुड़ी सेवाओं पर इनमें से कौन सा कानून लागू किया है? आंसर होगा इसका एंटी मनी लॉन्ड्रिंग लॉ, ठीक है, एंटी मनी लॉन्ड्रिंग लॉ ये कानून लागू कर दिया गया है और न्यूज़ देख रहे हैं आप द हिंदू में। अब भारतीय क्रिप्टो एक्सचेंज को वित्तीय खुफिया इकाई भारत का जो है उसे तमाम संदिग्ध गतिविधियों की लेन देन की सूचना देनी पड़ेगी। तो फाइनेंस मिनिस्ट्री ने ये गजट नोटिफिकेशन जारी किया है 7 मार्च को, ओके। और आपको पता होगा कि लगातार सरकार और आरबीआई तमाम वो सब कोशिश कर रहे हैं कि क्रिप्टो करेंसी को कितना जो है उसको हतोत्साहित किया जाए। और इसी के चलते पिछले साल बजट में जब वित्त मंत्री ने कहा था कि क्रिप्टो करेंसी ट्रांजैक्शन पर टैक्स देना होगा, डिजिटल एसेट जो है वो टैक्सेबल होगा, तब कयास लगाए जा रहे थे कि क्रिप्टो करेंसी को स्वीकार्यता मिल गई है। एक, एक तबका ऐसा भी था उसको लग रहा था, लेकिन अब जो कदम उठाया गया मतलब यही है कि सरकार बिल्कुल चाहती है कि क्रिप्टो करेंसी वो उसका इस्तेमाल बहुत कम हो। अच्छा, इस गजट नोटिफिकेशन में ये क्या कहा गया है? कहा गया है कि virtual digital asset, fiat currency और जो भी इस तरह के हैं वो एक्सचेंज में जो भी कुछ होगा तो उसके बारे में अगर कोई भी किसी तरह की गड़बड़ी है या कुछ है तो मनी लॉन्ड्रिंग कानून 2002 के तहत इंफॉर्मेशन देनी पड़ेगी, ठीक है। और ये भी इंफॉर्मेशन थी कि ये क्रिप्टो करेंसी का जो यूज़ है वो ब्लैक मनी के तौर पर बहुत बड़े पैमाने पर हो रहा है। इसके अलावा विदेश में पैसे भेजने गलत ढंग से, इन सब के लिए हो रहा है। तो एक तरह से ये शिकंजा कसने की कोशिश है। महत्वपूर्ण बात। अगला क्वेश्चन लेते हैं, सतीश कौशिक, उनका निधन हो गया 9 मार्च 2023 को, तो किस क्षेत्र के लिए प्रसिद्ध थे? सबको पता होगा, आंसर है फिल्म, ठीक है। और फोटोग्राफ ये रहा इनका। ये हिंदी फिल्मों के एक एक्टर थे, डायरेक्टर थे, प्रोड्यूसर, कॉमेडियन और स्क्रिप्ट राइटर थे। इतने सारी इनके इनमें खूबियाँ थी। 66 ईयर थी उनकी उम्र, 9 मार्च को उनकी डेथ हो गई। और उन्होंने असिस्टेंट डायरेक्टर के तौर पर फिल्मों में शुरुआत की थी 1983 में। फिल्म थी मासूम उसमें। और 1987 में जो फिल्म आई थी मिस्टर इंडिया, उसमें उन्होंने कैलेंडर की भूमिका निभाई थी, कैलेंडर नाम के एक, एक व्यक्ति की, और उससे काफ़ी पहचान मिली थी। उसके बाद तो खैर जाने माने वो व्यक्ति थे। अगला क्वेश्चन लेते हैं, 23वें राष्ट्रमंडल विधि सम्मेलन यानी twenty third Commonwealth law conference, तो उसका आयोजन मार्च 2023 में किस राज्य में हुआ है? भारत में। आंसर होगा गोवा में हुआ है, ठीक है। ये तेईसवां राष्ट्रमंडल विधि सम्मेलन है। कब से कब तक हुआ? 5 से 9 मार्च 2023 को। उद्घाटन किसने किया? तो गोवा के गवर्नर पी एस श्रीधरन पिल्लई ने किया। और उसमें केंद्रीय जो लॉ मिनिस्टर हैं किरण रिजिजू, गोवा के मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत, वो सब भी इसमें शामिल हुए। और अगर हम बात करेंगे कि कितने देशों के लोग थे, तो 52 कंट्री के 500 प्रतिनिधियों ने इसमें पार्टिसिपेट किया था, ठीक है। कॉमनवेल्थ जो नेशंस हैं उसमें लॉ को लेकर, कानून को लेकर इसमें चर्चा की गई है।
ओके, अगला क्वेश्चन लेते हैं, भारत और किस देश के बीच संयुक्त सैन्य अभ्यास फ्रिंजेक्स 23 आयोजित हुआ है? आंसर होगा फ्रांस। ओके, भारत और फ्रांस के बीच में ये आयोजित हुआ है और ये इंपॉर्टेंट एक, अ, फ्रिंजेक्स है और फ्रिंजेक्स जो है वो पहली बार इसकी शुरुआत की गई है फ्रिंजेक्स नाम से। ओके, इसी से रिलेटेड अगला क्वेश्चन लेते हैं और हाँ, न्यूज़ तो देखिए ना आप। अगला क्वेश्चन, भारत और फ्रांस की सेना के बीच, यानी थल सेना की बात हो रही है यहाँ पर, संयुक्त सैन्य अभ्यास फ्रिजेंक्स 23 का आयोजन मार्च 2023 में कहाँ पर हुआ? तो ये कहाँ पर आयोजित किया गया? आंसर होगा तिरुवनंतपुरम। ओके, सैन्य अभ्यास 2 दिनों तक चला केरल के तिरुवनंतपुरम में। वहाँ पर, अ, पेंडोग मिलिट्री स्टेशन है, 7 से 8 यानी 7 और 8 मार्च को, और दोनों देश की सेनाओं ने, अ, संयुक्त रूप से ये फैसला किया है कि एक, अ, संयुक्त कमांड फोर्स की स्थापना की जाएगी। महत्वपूर्ण बात है ये, संयुक्त कमांड फोर्स की स्थापना की जाएगी दोनों देशों के द्वारा और ये कमांड पोस्ट में डिजास्टर रिलीफ के उद्देश्य से अभ्यास किया जाएगा। ओके, तो भारत और फ्रांस के बीच में, फ्रांस की बात कर लें, प्रेसिडेंट कौन है अभी? इमैनुअल मैक्रॉन, और कैपिटल क्या है? पेरिस, मुद्रा है यूरो। अगला क्वेश्चन लेते हैं, राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने जल शक्ति अभियान है कैच the rain, उसकी शुरुआत की, तो ये किस मंत्रालय के अंतर्गत आता है? आंसर होगा जल शक्ति मंत्रालय। उद्देश्य क्या है इसका? तो वर्षा जल जो है ना, जो रेन वाटर है, उसे संरक्षित करना, ठीक है। और इस दौरान राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने स्मारक डाक टिकट भी जारी किया, जल शक्ति से नारी शक्ति नामक एक फिल्म का भी अनावरण किया उन्होंने। ओके, लॉन्च की फिल्म, क्या नाम है फिल्म का? जल शक्ति से नारी शक्ति। और राष्ट्रपति ने ये कहा कि चूंकि भारत में दुनिया के जल संसाधनों का मात्र 4% है, इसलिए जो वाटर मैनेजमेंट है और इसका जो कंजर्वेशन है वो भारत की सबसे बड़ी चुनौती है और बहुत ज़रूरी है। कैच the rain मतलब वर्षा जल को उसका इस्तेमाल करना, उस, उसको यूज़ कर लेना, क्योंकि बारिश का पानी अक्सर ये होता है कि नालों से बहकर नदियों में चला जाता है और फिर, आ, हमारे यूज़ के लिए बहुत कम हो जाता है। इसलिए सोक पिट का निर्माण करना, उस वर्षा के पानी का दूसरे यूटिलाइज करना, ये सब बहुत ज़रूरी है। अगला क्वेश्चन, देश के नए लेखा महानियंत्रक क्या कहेंगे इन्हें? सीजीए, इंग्लिश में कहेंगे कंट्रोलर जनरल ऑफ अकाउंट्स। ये सीएजी नहीं है, ठीक है, ये सीजीए पद है। कौन बनाए गए हैं? आंसर होगा एस एस दुबे। न्यूज़ देख रहे हैं आप, एस एस दुबे, उन्होंने चार्ज भी ले लिया है सीजीए का, okay, controller general of accounts का। फोटोग्राफ ये रहा।
वो इस पद को संभालने वाले अट्ठाईसवें अधिकारी हैं, ट्वेंटी एट्थ। 1989 बैच के भारतीय सिविल लेखा सेवा के ऑफिसर हैं। सवाल होगा कि सीजीए का काम क्या होता है? तो अकाउंट्स के मामले में केंद्र सरकार का ये प्रधान सलाहकार होता है, प्रिंसिपल एडवाइज़र होता है। और केंद्र सरकार का जो अकाउंट्स है उसको तैयार करना, उसको मेंटेन रखना, उसकी जिम्मेदारी इनकी होती है। ओके, राजकोषीय नियंत्रण, जो इंटरनल ऑडिट है, इसके लिए भी ये जिम्मेदार होते हैं। ओके, राजकोषीय जो घाटा चल रहा है उस सब का कैलकुलेशन करना इन्हीं के जिम्मे में होता है। अगला क्वेश्चन लेते हैं, अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस कब मनाया जाता है? आंसर होगा 8 मार्च को। ठीक है, और थीम क्या है इस बार की? Digi all innovation and technology for gender equality. Hindi में कहेंगे डिजी ऑल यानी डिजिटल जो है वो सभी के लिए, लैंगिक समानता के लिए नवाचार और प्रौद्योगिकी। ओके, ये रहा वुमेन्स डे। और दोस्तों अब बात करेंगे हम लोग Jharkhand Budget 2023-24 के बारे में। इंपॉर्टेंट बातें हैं, बजट का नाम क्या है, कितने का बजट है, क्या राजकोषीय घाटा है, इनकम कितना आ रहा है, कैसे आ रहा है, क्या क्या स्रोत हैं, महत्वपूर्ण जो भी एग्जामिनेशन के लिए क्वेश्चंस हो सकते हैं उन सबको इसमें शामिल किया गया है। तो शुरू करते हैं दोस्तों बिना देर के हुए। और आपको इन्फॉर्म कर दूं कि इसका पीडीएफ डेली का जो वीडियो होता है वो फ्री होता है, इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में चेक कर लेना, वहाँ पर लिंक मिल जाएगा। आप इसे, ये ऐप है Sarkari Job News, उससे डाउनलोड कर सकते हैं। ठीक है, इसके अलावा तमाम पिछले साल के और इस साल के अभी तक के Current Affairs के पीडीएफ अवेलेबल है। एक मेंबरशिप लेना होता है, उसके ज़रिए आपको Current Affairs की शानदार तैयारी हो जाती है एग्जामिनेशंस के लिए। और मेंबरशिप का प्लान ये है, फिफ्टी परसेंट डिस्काउंट चल रहा है अभी एक सौ निन्यानवे रुपये में। क्या क्या मिलेगा? तो Current Affairs का पीडीएफ मिलता है एक साल तक, वीकली, मंथली, क्वार्टरली, ईयरली, और कई तरह के पीडीएफ होते हैं। वन लाइनर होता है, एमसीक्यू होता है और एमसीक्यू विद डिटेल्स होता है। इसके अलावा मॉक टेस्ट है Current Affairs का, वीकली, मंथली और टेस्ट सीरीज़ है तमाम तरह के एग्जामिनेशन के लिए। आपके राज्य के जितने एग्जामिनेशन है, सेंट्रल गवर्नमेंट के एग्जामिनेशन है, उन सब का टेस्ट सीरीज़ अवेलेबल है। और बुक्स पे छूट, डिस्काउंट भी मिलती है, छूट भी मिलती है। तो डिस्क्रिप्शन चेक कर लेना। और अब शुरू करते हैं झारखंड का Current Affairs और इससे रिलेटेड पहला क्वेश्चन होगा, झारखंड सरकार ने राज्य के बजट 2023-24 को किस नाम से विधानसभा में पेश किया? आंसर होगा इसका हमीन कर बजट। ठीक है, क्या है? हमीन कर बजट। इसके शब्द का अर्थ क्या हुआ? हमीन कर बजट का यानी हम लोगों के कर का बजट। ठीक है, इस बार का क्या नाम है? हमीन कर बजट। तो ये इंपॉर्टेंट है एग्जामिनेशन के लिए, ये आप याद रखना। अच्छा, पिछले जो पिछला बजट था 2022-23 का, उसका नाम क्या था? हमर अपन बजट, यानी हमारा अपना बजट। क्या नाम था? हमर अपन बजट।
अगला क्वेश्चन लेते हैं, बजट 2023-24 में झारखंड सरकार ने कितने रुपए के खर्च का लक्ष्य रखा है? कितना खर्च करने का लक्ष्य है सरकार का? आंसर होगा 1.16 लाख करोड़ रुपए। झारखंड के वित्त मंत्री हैं डॉक्टर रामेश्वर उरांव, तो उन्होंने ही बजट पेश किया वित्तीय वर्ष 2023-24 के लिए विधानसभा में। और मुख्यमंत्री कौन है? हेमंत सोरेन है। ओके, तो एक बार बजट पर देख लेते हैं क्या क्या है। तो इस साल का जो यानी 2023-24 का जो इस फाइनेंशियल ईयर का बजट कितना है, तो 1.16 लाख करोड़ रुपए। पिछले वर्ष का जो बजट था वो कितना था? 1.01 लाख करोड़ रुपए का था। हालांकि बाद में वो संशोधित हुआ और 98.99 थाउजेंड करोड़ का वो बजट था। तो अगर हम बात करेंगे कि पिछले साल की तुलना में यानी पिछले बजट की तुलना में कितना अंतर है इस बजट में, तो 15% ज़्यादा है पिछली बार की तुलना में। ठीक है, अब देख लेते हैं आय और व्यय यानी इनकम और एक्सपेंडिचर। तो सबसे पहले इनकम को देखते हैं। ठीक है, तो इनकम वही रखा गया है, तय किया गया है 1.01 लाख करोड़ रुपए। और रेवेन्यू रिसिप्ट यानी राजस्व प्राप्तियाँ, राजस्व प्राप्तियाँ क्या होती हैं? जो राज्य सरकार टैक्स वसूल रही है और केंद्र सरकार से जो प्राप्त हो रहा है टैक्स का हिस्सा वो है 98.33 लाख करोड़ रुपए। और है कैपिटल रिसिप्ट यानी उधार ले रही सरकार और कुछ वापस कर रही है, तो वो है 18.08 थाउजेंड करोड़ रुपए। ठीक है, अब सवाल है कि रुपया आएगा कहाँ से, कैसे कैसे ये इनकम है। तो ये आप चार्ट देख रहे हैं कहाँ कहाँ से रुपए आने का पूरा ये सिस्टम है। तो 29.02% यानी सबसे ज़्यादा केंद्रीय करों में जो झारखंड का हिस्सा है वो मिल रहा है। उसके बाद का स्थान किसका है, तो राज्य का अपना जो कर है वो है 26.51% जो टोटल आपने देखा इतने जो इनकम हो रहा है उसका हिस्सा। उसके बाद स्थान है उधार और अन्य देनदारियाँ, मतलब सरकार अपना खर्च चलाने के लिए उधार भी ले रही है, तो 15.46% है। उसका राज्य का स्व कर भिन्न राजस्व, कर भिन्न राजस्व का मतलब क्या हुआ? इसका मतलब हुआ कि जो डायरेक्ट टैक्स है उसके अलावा कुछ और टैक्स, जैसे ज़मीन का रजिस्ट्री करने जाते हैं तो स्टाम्प ड्यूटी लगता है, तो इस तरह के जो टैक्सेस हैं वो हैं 14.84%। केंद्र सरकार से अनुदान भी मिल रहा है वो है 14.12%। और ऋण व अग्रिम की वसूली, जो सरकार ने लोगों को लोन दिया है किसी किसी योजना के तहत, तो उसकी वसूली हो रही है वो है 0.06%। ठीक है, अब सवाल है कि खर्च कैसे कैसे हो रहा है और खर्च कितना होगा, तो वो भी वही है 1.16 लाख करोड़ रुपए। इसमें रेवेन्यू एक्सपेंडिचर जो है यानी राजस्व खर्च वह है 84.67 थाउजेंड करोड़ रुपए और कैपिटल एक्सपेंडिचर है 31.74 थाउजेंड करोड़ रुपए। ठीक है, कैपिटल एक्सपेंडिचर मतलब डेवलपमेंट कार्य, लोगों को लोन देना या कर्ज की वापसी है, वो सब है।
अब सवाल है कि रुपया जाएगा कहाँ, कैसे कैसे ये रुपया जा रहा है। तो सबसे ज़्यादा जो इसमें खर्च रखा गया है वो एजुकेशन पे 12.08%। उसके बाद स्थान आता है पंचायत सहित जो ग्रामीण विकास है उसमें 12.39% टोटल बजट का ये खर्च करने का है। उसके बाद स्थान है स्वास्थ्य और पेयजल, ठीक है, स्वास्थ्य और पेयजल 9.8% ये खर्च करने का उसमें प्रावधान किया गया है। ओके, उसके बाद है कल्याण और समाज कल्याण 8.75% है, कल्याण और समाज कल्याण यहाँ देख रहे हैं आप, ठीक है। उसके बाद पुलिस और आपदा प्रबंधन से संबंधित भी खर्चा है, कितना है, 7.87% है। इसके बाद पेंशन पे है 7.51%, फिर ऊर्जा है 6.67% है, और बाकी खर्च है जैसे भू राजस्व है 7.46% है। ऋणों का भुगतान भी हो रहा है क्योंकि सरकार ने पिछले बार लोन लिया था पिछले कई वर्षों में, तो उसका भी चुकाना है तो 5.83% है। ब्याज चुकाना है सिर्फ तो वो है 5.83% ये भी। शहरी विकास और भवन निर्माण 2.87% है। तो ये टोटल है। सड़क परिवहन पर भी खर्चा हो रहा है 5.47% और एग्रीकल्चर सहित जल संसाधन और अन्य संबंधित क्षेत्रों पे 5.66%। तो ये इतने तरह के खर्चे हैं, इतने तरह जगह पे खर्चे होने जा रहे हैं झारखंड सरकार के, ठीक है। मुझे लगता है समझ रहे हैं आप। चलिए अब आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन लेते हैं। झारखंड सरकार ने बजट 2023-24 में राज्य के राजकोषीय घाटे यानी फिस्कल डेफिसिट, उसका लक्ष्य जीएसडीपी का कितना प्रतिशत रखा है? क्या है जीएसडीपी? इसका फुल फॉर्म क्या होता है? Gross state domestic product. जैसे अगर देश का हम कहते हैं विकास के बारे में कहते हैं कितना विकास दर है, क्या विकास है, तो वो कहते हैं जीडीपी, ग्रॉस डोमेस्टिक प्रोडक्ट। ऐसे ही जब हम स्टेट में आते हैं तो हम कहेंगे ग्रॉस स्टेट डोमेस्टिक प्रोडक्ट यानी जीएसडीपी। हिंदी में क्या कहेंगे इसे? सकल राज्य घरेलू उत्पाद। तो उसका कितना प्रतिशत है टोटल का? आंसर होगा ये 2.76%। कितना है? 2.76% जो राजकोषीय घाटा होने जा रहा है वो है 2.76%। अगर रुपए में कहेंगे तो 11.67 थाउजेंड करोड़ रुपए होने की उम्मीद है। ये राजकोषीय घाटा होता क्या है? देखिए, सरकार ने जो बजट बनाया उसमें जो सरकार ने इनकम प्राप्त किया, आय, शुद्ध आय, शुद्ध आय का मतलब ये हुआ कि हमने कर्ज जो लिया है उसको हटा के और कितना खर्च कर रहे हैं, खर्च का मतलब जो हमने लोन वोन चुका रहे हैं उसको छोड़कर, तो उसमें जो अंतर है वो हम कहते हैं राजकोषीय घाटा।
ओके, तो वो ये रहा। इस तरह के क्वेश्चन एग्जामिनेशन में पूछे जाते हैं। अगला क्वेश्चन लेते हैं, बजट 2023-24 में झारखंड सरकार ने राज्य के ग्रॉस स्टेट डोमेस्टिक प्रोडक्ट यानी जीएसडीपी के ग्रोथ रेट का कितना, मतलब लक्ष्य क्या रखा है, कितना प्रतिशत ग्रोथ रेट होना है। जैसे हम लोग कहते हैं केंद्र सरकार जब बजट पेश करती है तो कहती है कि हमारे जीडीपी में इतना ग्रोथ रेट हो रहा है। दूसरी तरह से हम कहेंगे राज्य के जीडीपी में कितना ग्रोथ हो रहा है, जीएसडीपी में कितना ग्रोथ होने की उम्मीद रखी गई है। तो आंसर होगा 7.4%। कितना? 7.4%। ओके, अभी का ये अनुमानित है 7.4%। अच्छा, पिछले जो बजट था उसका अनुमान कितना था? 7.8% था। और 2021-22 का वो आ चुका है फाइनल डेटा 8.4%। ओके, ये रहा। अब आगे बढ़ते हैं, इससे रिलेटेड क्वेश्चन है आ, ये झारखंड आर्थिक सर्वे यानी झारखंड इकोनॉमिक सर्वे 2022-23 कहेंगे इसे। उसके अनुसार वित्त वर्ष 2021-22 में झारखंड का जीएसडीपी ग्रोथ रेट कितना रहा है? तो मैंने पहले बताया था आपको कितना है, 8.4%। ठीक है, क्या है? 8.4% ये रहा है। और ये तो फाइनल डेटा है 2021-22 का, और ये जो डेटा है 2022-23 और 23-24 का वो है अनुमानित डेटा। तो अभी जो बजट पेश किया गया 2023-24 का, उसका ग्रोथ रेट का अनुमान है 7.4%, पिछले का 7.8% था, और जो फाइनल डेटा है 2021-22 का वो 8.4% है। ओके, जीएसडीपी के जो डेटा है वो झारखंड आर्थिक सर्वे इसके द्वारा जानकारी प्राप्त हुई है। और अगर बात हो कि पर कैपिटा इनकम यानी प्रति व्यक्ति आय उस राज्य में झारखंड में कितनी है, तो वो 2022-23 का ये तय किया गया है अट्ठावन हज़ार आठ सौ उन्नीस रुपये एक साल में एक व्यक्ति की आय औसत रूप से 58,819। 2021-22 में कितनी थी तो पचपन हज़ार एक सौ छब्बीस रुपये, और उससे पहले 2020-21 में इक्यावन हज़ार तीन सौ पैंसठ रुपये ये प्रति व्यक्ति आय की बात हो रही है। और अब बजट घोषणाएं देख लेते हैं, जो इम्पोर्टेंट बजट घोषणाएं हुई हैं वो सब कई सारी घोषणाएं हैं, बहुत सारी घोषणाएं। क्या क्या हैं, जैसे 5 एकड़ से कम क्षेत्र के तालाबों का मशीन से गाद हटाने और डीप बोरिंग के लिए 500 करोड़ रुपए है। माइक्रो लिफ्ट इरिगेशन के लिए कृषि समृद्धि योजना शुरू हो रही है। मोटा अनाज के लिए यानी मिलेट्स के लिए झारखंड राज्य मिलेट मिशन शुरू होने वाला है, उसका भी ऐलान किया गया है। मुख्यमंत्री पशुधन विकास योजना के लिए 300 करोड़ रुपए। गिरिडीह और जमशेदपुर में नया डेयरी प्लांट लगेगा। रांची में मिल्क पाउडर और मिल्क प्रोडक्ट प्लांट लगेगा, उसके लिए 180 करोड़ रुपए। जो दुग्ध उत्पादक हैं, मिल्क प्रोडक्ट प्रोडक्शन जो लोग कर रहे हैं, उनको प्रोत्साहन के लिए प्रोत्साहन राशि जो है 2 रुपये प्रति लीटर से बढ़ाकर 3 रुपये प्रति, प्रति लीटर कर दिया गया है।
100 मैट्रिक टन क्षमता के पाँच सौ छियासठ और 500 मैट्रिक टन क्षमता के 146 नए गोदाम बनाए जाएंगे। एक लाख किसानों को व्यक्तिगत भूमि पर सिंचाई कूप दिए जाएंगे। पटमदा और पलामू जो हाँ यहाँ पटमदा और पलामू मेगा लिफ्ट सिंचाई परियोजना चालू होगी। पंचायत सचिवालय सुदृढ़ीकरण योजना है। जिला और राज्य स्तर पर संवाद के लिए एलईडी स्क्रीन है। विधवा पुनर्विवाह प्रोत्साहन राशि, स्वच्छता के लिए निःशुल्क सैनिटरी नैपकिन, गर्भवती महिलाओं को पौष्टिक आहार और प्रसव के बाद मातृत्व केयर किट वितरण के लिए महिला एवं किशोर कल्याण योजना, ये भी जो है ना, ये महिला और किशोर कल्याण योजना, ये भी इंपॉर्टेंट बात है। आंगनबाड़ी चलो अभियान योजना, उसके लिए 190 करोड़ रुपए प्रस्तावित किए गए हैं और 800 नए आंगनबाड़ी भवन बनाए जाएंगे। सभी पंचायतों को जीरो ड्रॉप आउट पंचायत बनाने का लक्ष्य रखा गया है। नेतरहाट विद्यालय के तर्ज पर चाईबासा, दुमका और बोकारो में नया आवासीय विद्यालय स्कूल खोले जाएंगे और नॉलेज सिटी जो है वो बनाए जाएंगे अलग अलग ज़िलों में, बरही, बूंदी, बत, रातू, चाईबासा, जमशेदपुर और नॉलेज सिटी खूंटी में, इन सब शहरों में। पलामू, चाईबासा और दुमका में नया मनोचिकित्सक केंद्र खोला जाएगा। रांची में पीपीपी मॉडल पर अल्कोहल डी एडिक्शन सेंटर बनाए जाएंगे। चलते ग्राम क्लिनिक का संचालन और प्रबंधन किया जाएगा। जन वितरण प्रणाली के दुकानों में प्रोटीन युक्त मोटा अनाज भी दिए जाने की योजना है और भी ढेर सारी योजना है। तो ये सब महत्वपूर्ण ये रही। तो दोस्तों ये था इंपॉर्टेंट Current Affairs, और कैसा लगा कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं आप। और जिन लोगों ने सब्सक्राइब नहीं किया है ज़रूर कर लेना और बेल आइकन दबाना, तो नोटिफिकेशन आपको वक्त पे मिलेगा तमाम जो वीडियोस हैं उन सब के। ओके, और मेंबरशिप प्लान है आपके Current Affairs की तैयारी के लिए, चाहे कोई भी एग्जामिनेशन हो, Current Affairs इंपॉर्टेंट होता है और यहाँ पर उसकी तैयारी के लिए समुचित व्यवस्था है। डिस्क्रिप्शन चेक कर लेना। अब मिलते हैं डेली के Current Affairs वीडियो में कल।